वहीं सुप्रीम कोर्ट द्वारा गठित मॉनिटरिंग कमेटी के आदेश अनुसार 2008 के बाद बने जिम और योगा सेंटर्स को सील करने के निर्देश दिए गए हैं, जिसके बाद सोमवार सुबह जिम मालिकों ने भारतीय जनता पार्टी के नेताओं से मुलाकात की, जिसमें उन्हें भरोसा भी दिया गया। जिम मालिकों से खास बात की हमारे संवाददाता अनमोल कुमार ने।
इसके अनुसार जो जिम सील किए जाएंगे, साथ ही योगा सेंटर को सील किया जाएगा। उसी के चलते जो जिम मालिक हैं उन्होंने भारतीय जनता पार्टी के नेताओं से आज मुलाकात की। जिम मालिक हमारे साथ हैं। क्या आज निर्णय लिया गया है, क्या आश्वासन दिया गया है?
आज निर्णय ये लिया गया है कि आ, हमारे जिम्स को आश्वासन दिया गया है कि मोदी जी हैं तो मुमकिन है। एक अमेंडमेंट ऐसा पास हुआ गया है मास्टर प्लान एमपीडी 2021 के अकॉर्डिंग, जिसके अंदर ये मेंशन किया गया है कि इररिस्पेक्टिव ऑफ जहाँ पर भी किसी भी स्ट्रीट पर अगर आपका जिम है 2008 के बाद उसको बंद कर दिया जाएगा। मेरा कहना ये है कि 2008 के बाद कॉमनवेल्थ गेम्स आई थी, उसके बाद ही जिम्स, फिटनेस, योगा, इन सब चीज़ों के लिए सब मोटिवेट होना स्टार्ट हुए थे। उससे पहले हार्डली कोई जिम था ही नहीं दिल्ली में और बाकी इंडिया में तो बिल्कुल भी नहीं था। आज अगर हम लोग लोगों को फिटनेस की तरफ मोटिवेट कर रहे हैं और पुश कर रहे हैं तो हमारे को इस तरीके का रिजल्ट दिया जाता है कि एमसीडी वाले कहते हैं कि इस रोड पे आप वाइन शॉप, लिकर शॉप कुछ भी खोल सकते हैं, लेकिन आप फिटनेस प्रमोट नहीं कर सकते। वेयर एल्स हमारे ही देश के प्रधानमंत्री इंटरनेशनल यो, योगा डे बनाते हैं, यूएन में जाकर योगा को एक प्लेटफॉर्म दिलवाते हैं। और जब हमारे को इस तरह की न्यूज़ आती है, हमारा कसूर क्या है? ना हम कोई पोल्यूशन क्रिएट कर रहे हैं, ना हम वाइन बेच रहे हैं, ना हम अल्कोहल बेच रहे हैं, हम सिर्फ लोगों को फिट कर रहे हैं। और इस पोल्यूशन के माहौल में अगर लोगों को फिट करना कोई गुनाह है तो मेरे हिसाब से आ, हमारे पास इसके बाद कुछ काम और कुछ रह नहीं जाएगा। हर जिम के अंदर स्टाफ है, 300-400 मेंबर्स हैं, हर जिम के साथ जुड़े हुए हैं। कितने ऐसे मेंबर्स हैं जो बीपी, माइग्रेन और भी बहुत सारी बीमारियों से जूझ रहे हैं, जो आकर जिम में वर्कआउट करते हैं और उनको इस चीज़ से रिजल्ट मिलता है। तो हमारी रिक्वेस्ट है गवर्नमेंट से, प्लस मॉनिटरिंग कमेटी से हमारी हाथ जोड़कर रिक्वेस्ट है कि इस अमेंडमेंट को वापस लिया जाए। Thank you.
Master plan आया था 2021, उसके अनुसार जो रिहायशी इलाकों में चल रहे थे जिम उसको गैरकानूनी माना गया था। तो आप लोगों के जिम कहाँ कहाँ है, रिहायशी में है या कमर्शियल में है जितने आप लोग आए हैं?
जिम <clears throat> जिम सिर्फ उन जिम्स को गैर कानूनी माना गया था जिन जिम्स के अंदर एक इमरजेंसी एग्जिट या फायर एग्जिट नहीं है। आज की डेट में हर अच्छे जिम के अंदर एक फायर एग्जिट और एक इमरजेंसी एग्जिट खोल रखा है। ये सिर्फ हम लोगों को एक हरास करने की एक तरीका है कि इन लोगों, हमारे लोगों को जो मॉनिटरिंग कमेटी का ऑर्डर आया है उसमें हमारे को कोई तर्क नहीं दिया गया है कि हम आपका जिम किस बिहाफ पे सील करेंगे। आज की डेट में अगर कोई इंसान गलती करता है तो उसको उसकी गलती बताई जाती है।
हमारे को जो लेटर दिया गया मॉनिटरिंग कमेटी की तरफ से, उसमें सिर्फ और सिर्फ ये बोला गया है कि 18 तारीख तक आप लोगों के जिम सील कर दिए जाएंगे। कोई तर्क नहीं दिया गया, कोई हमारे को हमारी गलती नहीं बताई गई। अगर कोई हमारी गलती है तो उसको उस लेटर पे मेंशन करो ताकि हम उसको सुधारें, हमारे को एक सुधारने का टाइम दें। लेकिन हम उनको भी ये बात अंदर से पता है कि हम लोगों ने ऐसा कुछ गलत किया नहीं है। किसी की हेल्थ को सही करना मेरे हिसाब से कोई गलत काम नहीं है।
रिहायशी इलाकों में जो जिम चल रहे हैं, कहीं ना कहीं कई लोग खतरनाक तरीके से भी चला रहे हैं, तो उन पर सील नहीं होनी चाहिए।
रिहायशी इलाकों में कोई ऐसे जिम है ही नहीं। पहली बात तो जिम सोच के, एक हेल्थ को सोच के हम ये कह ही नहीं सकते कि वो खतरनाक तरीके से चल रहा है। ऐसा कुछ है ही नहीं जिम के अंदर जो खतरनाक लग रहा हो लोगों को। ऐसी और भी अलग-अलग जगहें हैं जहाँ पर खतरनाक काम हो रहे हैं, वहाँ पर मॉनिटरिंग कमेटी अगर चाहे तो एमपीडी पढ़कर उसके अगेंस्ट केस फाइल कर सकती है। बट हमारे लोगों के लिए ऊपर सारी गाज क्यों गिर रही है जो कि हेल्थ को प्रमोट कर रहे हैं, हमें समझ नहीं आ रहा।
आज इन तमाम जिम मालिकों ने जो बीजेपी के नेताओं से उनकी मुलाकात की और साथ ही इनको आश्वासन दिया गया है, साथ ही तीन दिन का समय भी इन्हें दिया गया है कि तीन दिन का समय दिया जाए, हम कुछ ना कुछ निर्देश जरूर लेंगे। कैमरा पर्सन पिंटू प्रजापति के साथ अनमोल कुमार, Total News, दिल्ली।